Welcome back everyone, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। उम्मीद करते हैं आप बहुत बढ़िया होंगे। Oily skin के लिए मेकअप करना इतना प्रॉब्लमैटिक होता है ना, मेकअप करके घर से बाहर निकलो इतना पसीना आना शुरू हो जाता है कि मेकअप एकदम से ही स्मज होने लग जाता है और उसके साथ साथ वो गंदी वाली शाइन जो आती है ऑयल की वो वैसे ही बहुत बुरी लगती है। अब Oily Skin है, इसका ये मतलब तो है नहीं कि हम मेकअप करेंगे ही नहीं। अब मेकअप करना है तो अपनी स्किन को समझना बहुत ज़रूरी है। आपको समझना पड़ेगा ऐसी क्या क्या टिप्स और ट्रिक्स आप फॉलो कर सकते हो जिससे आपका face full day oil free रहे और आपके फेस पे मेकअप बिल्कुल भी स्मज ना हो। आज हम आपको ऐसे कुछ बेसिक टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाले हैं, कुछ ऐसे Makeup hacks बताने वाले हैं जो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं आपके लिए। अगर आप उनको तरीके से फॉलो करो, आपके मेकअप का स्टे भी लंबे समय तक रहेगा और जो वो ऑयली वाली शाइन आती है जो कि बहुत बुरी लगती है, ग्रीसी वाली शाइन, वो भी बिल्कुल आपके फेस पे नहीं आएगी। चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो और आपको बताते हैं eight makeup tips and tricks that you can follow if you have oily skin. Tip number one, always prime your skin first. अगर आपकी स्किन ऑयली होती है ना, एक प्राइमर तो आपके लिए मैंडेटरी है ही। एक जेल बेस्ड प्राइमर जो होता है ना, वो मेक श्योर करता है आपकी जो ऑयल है ना वो एक्सेस ऑयल को प्रोड्यूस ना करे, वो बेसिकली ऑयल फ्री होता है और मेक श्योर करता है आपके फेस में जो वो एक्सेस वाली शाइन आ रही है ड्यू टू ऑयल वो बिल्कुल खत्म हो जाए और आपका फेस बिल्कुल मैट हो जाए। और साथ साथ वो मेक श्योर करता है आपके मेकअप का स्टे भी लंबे समय तक रहे। बेसिकली जो जो दिक्कत एक Oily Skin को आती है ना, एक प्राइमर मेक श्योर करता है वो परेशानियां आपकी कम हो जाए। एक जेल बेस्ड प्राइमर आपको लेना चाहिए, वो बेटर रहेगा आपके लिए because वो बिल्कुल ही ऑयल फ्री होता है। इसके साथ साथ प्राइमर एक और काम करता है, फर्स्टली आपकी स्किन को स्मूदन अप तो कर ही देता है, रेडियंस भी ऐड कर देता है और साथ साथ एक बैरियर का काम करता है आपकी स्किन और फाउंडेशन के बीच में। अगर आपका फाउंडेशन डायरेक्टली आपकी स्किन पे लगे ना तो आपके पोर्स में चला जाता है, जिससे आपके पोर्स हो जाते हैं क्लॉग और जो सबसे बड़ी दिक्कत होती है Oily Skin की, एक्ने ब्रेकआउट्स, वो बहुत ज्यादा हो जाते हैं, आपके पोर्स भी क्लॉग हो जाते हैं। तो एक प्राइमर लगाना बहुत ज्यादा मैंडेटरी है अगर आपकी स्किन ऑयली है। Tip number two, cut down eye makeup creasing. जो एक Oily Skin है ना, वो ये बिल्कुल रिलेट कर पाएंगे इस चीज से कि उनकी सबसे ज्यादा दिक्कत आती है आई मेकअप में। आई शेडो स्मज हो जाता है, कंसीलर स्मज हो जाता है। अब आप क्या कर सकते हो, अपना कंसीलर लगाने से पहले या आई शेडो लगाने से पहले आपने अपनी आईलिड्स में और अंडर आई एरिया में प्राइमर जरूर लगाना है। एक आई प्राइमर ले पाओ तो और बेटर है, बट अगर आप एक आई प्राइमर नहीं लेना चाहते, अपना नॉर्मल प्राइमर को अच्छे ढंग से आप अप्लाई करो अपने अंडर आई एरिया पे और आई लिड्स पे। उससे होगा क्या, जो आपका आई शेडो है या आपका कंसीलर है वो लंबे समय तक चलेगा और दूसरा वो जो क्रीजिंग की दिक्कत आती है, स्मज हो जाता है पसीने की वजह से, वो बिल्कुल नहीं होगा। Tip number three, don't overdo powder. Oily skin वाले जो होते हैं ना, उनका फेवरेट पार्ट होता है मेकअप का पाउडर लगाना, फेस पाउडर लगाना। उससे उन्हें लगता है हमारा फेस बिल्कुल ही ऑयल फ्री हो जाएगा और मैट हो जाएगा। ये वैसे कुछ हद तक सही भी है, बट अगर आप ओवरडू करो ना तो वो बैकफायर कर सकता है आपसे। होगा क्या, जब आप ओवर पाउडर लगाओगे ना अपने फेस पे तो आपके पोर्स और ज्यादा ऑयल प्रोड्यूस करना कर सकते हैं और वो आपको नुकसान दे सकता है, आपका फेस और ज्यादा ऑयली हो सकता है। तो आपने करना क्या, आपने एक पतली सी लेयर लगानी है ट्रांसलूसेंट पाउडर की, वो बेस्ट रहता है हर स्किन टोन के लिए, और आपने वो लगाना है only on the shiny part.
जहां आपका ज्यादा शाइन कर रहा है, जो मेन दिक्कत देता है टी जोन एरिया, आप वहां पे इसको अच्छी क्वांटिटी में लगाओ, पतली सी लेयर वैसे लगाओगे तो बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। आपने ओवरडू नहीं करना। और अगर सपोज गलती से आपने ओवर पाउडर लगा दिया है, आपको पूरा मेकअप हटाने की कोई जरूरत नहीं है। आप एक ब्यूटी ब्लेंडर लो, उसको हल्का सा वेट करो और जहां जहां आपका ओवर पाउडर हो वहां पे आप हल्का हल्का डैप डैप करो। आपका जो एक्सेस वाला पाउडर है वो ब्यूटी ब्लेंडर अब्जॉर्ब कर देगा, आपको एक ऑयल फ्री लुक भी मिलेगी और ओवर पाउडर वाली लुक आपकी डिलीट हो जाएगी। Number four, always carry blotting paper. Blotting paper जो होता है ना, वो एक पतला सा पेपर होता है जो आप जब अपने कहीं भी लगाते हो, जैसे फेस पे लगाते हो, एक्सेस लिक्विड या ऑयल अब्जॉर्ब कर लेता है विदाउट अफेक्टिंग योर मेकअप। यही इसकी सबसे खास बात है। आपने ब्लॉटिंग पेपर को हमेशा अपने फेस पे डैप डैप करना है, कभी भी रब नहीं करना। जितना भी एक्सेस ऑयल है ना वो अब्जॉर्ब कर लेगा और आपका मेकअप बिल्कुल भी अफेक्ट नहीं करेगा। उसको कैरी करना वैसे ही बहुत आसान होता है, एक पतला सा पेपर होता है, आप आराम से उसका एक पैक ले सकते हो और जब भी आप बाहर निकलो उसको जरूर कैरी करो। जब आप सुबह निकलते हो ना, मेकअप हमेशा बहुत फ्लॉलेस दिखता है, बट अगर आपकी स्किन ऑयली है, कुछ ही घंटे में वापस वो शाइन आ ही जाती है फेस पे। तो एक ब्लॉटिंग पेपर मेक श्योर करता है वो शाइन आपकी किल करे without affecting your makeup. Tip number five, go oil free. अगर आपकी स्किन ऑयली है ना तो वैसे ही नेचुरली इतना ऑयल प्रोड्यूस कर देगी, तो आपको बाहर से कॉस्मेटिक्स प्रोडक्ट कोई भी ऑयली लेने की जरूरत नहीं है। आपको मेक श्योर करना है आप कोई भी प्रोडक्ट लो, स्पेशली फाउंडेशन और ब्लशर, अगर हम मेकअप की बात करें, वो बिल्कुल आपका ऑयल फ्री होना चाहिए, मैट होना चाहिए। अगर उसके अंदर ऑयल होगा तो आपका फेस वो ऑटोमेटिकली ग्रीसी कर देगा। मैट वाला फाउंडेशन जो होता है ना, वो ऑयली वाली जो एक शाइन होती है उसको खत्म करने का काम करता है और ग्रीसी लुक बिल्कुल हटा देता है। तो मेक श्योर करो आपके प्रोडक्ट्स हो बिल्कुल ऑयल फ्री। इसके साथ साथ जो स्किन केयर प्रोडक्ट्स होते हैं ना, स्पेशली आपका फेस वॉश और टोनर, वो भी बिल्कुल ऑयल फ्री होना चाहिए। एक फेस वॉश आपके फेस से एक्सेस ऑयल को प्रॉपरली हटा देता है और जो एक टोनर है वो ऑयल सिक्रेशन कम करता है, जिससे आपके फेस पे लंबे समय तक ऑयल वापस ना आए। Number six, look for long wear. Water और ऑयल दोनों एक ही काम करते हैं आपके मेकअप के साथ, उसको स्मज कर देते हैं। तो अगर आपकी स्किन ऑयली है ना तो बहुत ईजिली आपका मेकअप स्मज हो जाता होगा। तो आपको करना क्या है, जब भी आप प्रोडक्ट्स लेने जाओ उस पर ज़रूर पढ़ो क्या वो वाटर प्रूफ हैं या वाटर रेजिस्टेंट हैं, ताकि जब आपके फेस पे ऑयल आए, आपके फेस पे अगर शाइन आ भी रही है, एटलीस्ट आपका मेकअप स्मज ना हो। एक लॉन्ग स्टे फाउंडेशन हमेशा आपके लिए ज़रूरी है। तो अगर आपके पास मार्केट में कभी भी ऑप्शन हो लॉन्ग स्टे वाला या नॉर्मल स्टे वाला, हमेशा आपको एक लॉन्ग स्टे फाउंडेशन लेना चाहिए जो कि वाटर प्रूफ हो तो और भी बढ़िया है। Tip number seven, think soft skin and not slick skin. इसका ये मतलब है आपकी जो हैवी क्रीम्स होती है ना, जैसे कि हैवी एंटी एजिंग क्रीम्स, उसको आप रखो संभाल के रात के लिए। नाइट में तो आप लगा सकते हो अगर आपकी स्किन ऑयली है, but not before your makeup. जब आप मेकअप करते हो ना, आपने मेक श्योर करना है एक लाइट वेट मॉइस्चराइजर हमेशा आपको अप्लाई करना है। अगर आप एक हैवी मॉइस्चराइजर लगा लोगे तो ऑलरेडी आपका फेस ऑयली हो जाएगा बिफोर योर मेकअप, और आप वो बिल्कुल भी नहीं चाहोगे अगर आपकी स्किन ऑयली है। तो आपने मेक श्योर करना है एक लाइट वेट मॉइस्चराइजर होना चाहिए आपका बिफोर योर मेकअप जब आप सीटीएम करते हो, या उससे भी बेटर है आप एक लाइट वेट सिरम ले लो। फेस सिरम्स कंपेरेटिवली लाइट होते हैं एक मॉइस्चराइजर के मुकाबले, तो जब आप फेस सिरम लगाओगे मॉइस्चराइज करने के लिए, आपका फेस मॉइस्चराइज भी हो जाएगा विदाउट बीइंग ऑयली।
Number eight, reduce excess oil. आपकी जब Oily Skin होती है ना, मेकअप में आप जितनी मर्जी चीजें कर लो, अगर आपका एक फ्लॉलेस skin care routine नहीं है ना तो फेस तो ऑयल प्रोड्यूस करेगा ही। आपको मेक श्योर करना है हफ्ते में एक बार एटलीस्ट आप एक्सफोलिएट करें अपनी स्किन को, जिससे आपके पोर्स वगैरह प्रॉपर्ली क्लीन रहेंगे, डेड स्किन प्रॉपर्ली हट जाएगी। हमारे पोर्स ही होते हैं जो एक्स्ट्रा ऑयल प्रोड्यूस करते हैं, तो अगर आप एक्सफोलिएट करोगे वो प्रॉपर्ली क्लेंस हो जाएंगे। और एक्सेस ऑयल आप कैसे रोक सकते हो, जैसे आप एक्सफोलिएट करो उसके बाद आप लगाओ एक क्ले मास्क। आप क्ले मास्क लगाओ पूरे फेस पे, 15 से 20 मिनट के लिए लीव ऑन रखो, देन आप उसको वॉश कर सकते हो। एक क्ले मास्क आपके पोर्स को भी श्रिंक करके रखता है और ऑयल सिक्रीशन को भी कम करता है। अगर आपकी रूटीन में बना लो ना कि हमें हफ्ते में एक बार एक्सफोलिएट और फेस मास्क करना ही है, आपका फेस नेचुरली ही एक्स्ट्रा ऑयल कम प्रोड्यूस करेगा और मेकअप में वैसे ही आपका ऑयल की प्रोडक्शन कम होगी, जिससे मेकअप स्मज भी नहीं होगा और फेस पे ग्रीसी शाइन भी नहीं आएगी। तो ये थे कुछ ऐसे मैजिकल टिप्स एंड ट्रिक्स जो आप आराम से फॉलो कर सकते हो अगर आपकी स्किन ऑयली है। आप चाहें तो ये वीडियो अपने उन फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं जो ये प्रॉब्लम बहुत टाइम से फेस कर रहे हैं। फेस पे ऑयल आ जाता है जिससे वो मेकअप भी नहीं कर पाते और जब करते हैं बुरी तरह स्मज हो जाता है। आपका कौन सा वाला फेवरेट पॉइंट था हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। कौन से पॉइंट ने आपकी सबसे ज्यादा हेल्प करी हमें जान के बहुत ज्यादा खुशी होगी, तो कमेंट जरूर ड्रॉप करें, उससे हमें बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलता है कि आपका फीडबैक हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें, उससे हमारा कॉन्फिडेंस बूस्टअप होता है ताकि हम रेगुलरली आपके लिए बढ़िया बढ़िया वीडियोस लेकर आते रहें। तब तक हम आपसे मिलेंगे बहुत जल्दी अगली वीडियो में। Until next time, this is your host Rohit Sachdeva, good bye.